एक लड़का देश की सेवा करने के लिए एक ऐसा कारनामा करता है कि उसके घर पर Akhbar wale, media wale, reporters, press wale सभी लोग आ जाते हैं। तब वो intarviu में बताते हैं कि मेरी माँ शराब बेचा करती थी। जब मैं तीन से चार महीने का था तब मुझे बहुत ही तेज भूख लगा करती थी। तब मैं भूख से रोया करता था। तब मेरी माँ और दादी मेरे मुंह में शराब की दो से तीन बूंदें डाल दिया करा करती थी, क्योंकि मैं भूखा ही सो जाऊं और शोर ना मचाऊं और रोऊं ना, और चुपचाप वो सो जाया करा करते थे। Assalamu Alaikum, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं seeftan ahmadsaifi। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी ही नई मोटिवेशन कहानी लेकर के आया हूँ। उम्मीद करता हूँ ये कहानी आप लोगों को पसंद आएगी। इस कहानी को आप लोग पूरा जरूर सुने। आइए जानते हैं इनकी पूरी कहानी विस्तार से। दोस्तों, महाराष्ट्र में एक ज़िला पड़ता है धुले, और धुले ज़िले में एक गांव पड़ता है समोडा, और समोडा गांव के ये रहने वाले हैं। इनके परिवार में मात्र छः लोग हैं। इनके पिताजी, इनकी माताजी, इनकी दादी और एक बड़ा भाई, एक बड़ी बहन। और ये अपने परिवार में सबसे छोटे हैं। ये सभी लोग अपने परिवार में बहुत ही खुश रहते हैं। एक हादसे में इनके पिताजी इस दुनिया में नहीं रहते हैं। तब वो अपनी माँ के गर्भ यानी पेट में होते हैं। अब जब उनका जन्म होता है सात जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में, तब उन्होंने ना ही अपने पिताजी का कोई फोटो देखा था, ना ही अपने पिताजी को कभी देखा था, क्योंकि उन लोगों के घर में इतनी गरीबी थी कि वो सभी लोग एक झुपड़पट्टी में रहा करते थे और फोटो खिंचवाने के पैसे भी नहीं थे। तब ये सभी लोग बड़ी मुश्किल से अपने परिवार का खर्च चला पाया करते थे। लेकिन जब उनका जन्म होता है तब उनकी माँ घर का खर्च चलाने के लिए मेहनत मजदूरी किया करती थी। तब जाकर के मात्र दस रुपए कमा पाती थी और उनसे अपने घर का खर्च चलाया करती थी, पर उन पैसों से उनके घर का खर्च नहीं चल पाता था। इसीलिए उनकी माँ के मन में एक विचार आता है शराब बेचने का। अब वो देसी शराब बेचना शुरू कर देती हैं। अब जब वो शराब बेचा करती थी, तब वो तीन से चार महीने के थे। तब जब उनको भूख लगा करती थी, वो भूख से रोते, चीखते, बिलसते थे, तब उनकी माँ और दादी उनके मुँह में शराब की दो से तीन बूंदें डाल दिया करा करती थी, क्योंकि ये भूखा ही सो जाए और शोर न मचाए और रोए ना, तब वो भूखे ही सो जाया करा करते थे। अब जब वो धीरे धीरे जैसे जैसे बड़े होते हैं, तब उनकी माँ उनको स्कूल भी भेजना शुरू कर देती है। इन हालातों के बावजूद भी, इतनी गरीबी के बावजूद, इस कंडीशन हो, होने के बावजूद भी उनको स्कूल पढ़ने के लिए भेजा करती थी और वो खूब मन लगा कर के अपने गाँव के ही स्कूल में पढ़ाई किया करते थे। अब जब उनकी जब उनकी माँ के पास लोग शराब खरीदने आया करते थे, तब उनकी माँ उनको शराब दे दिया करती थी। अब जब वो लोग शराब खरीद लिया करते थे, तब जो वो अपनी झोपड़पट्टी के पास एक चबूतरे पर बैठ कर के पढ़ाई किया करते थे, तब वो लोग उनको स्नैक्स मंगवाने के लिए भेज दिया करते थे। जब वो स्नैक्स ला कर के दिया करते थे, जैसे कि नमकीन बिस्किट, इस तरीके के आदि चीज़ें ला कर के दे दिया करा करते थे। तब जो पैसे बचा करते थे, तब वो लोग उनको टिप्स के बतौर पर इनाम में दे दिया करा करते थे। अब वो उन पैसों को व्यस्त नहीं किया करते थे, ना ही फालतू चीज़ों में उठाया करते थे, बल्कि उन पैसों को जोड़ कर के अपनी किताबें लेकर के आया करते थे और उनमें खूब मन लगा कर के पढ़ाई किया करते थे। अब जब इनकी दसवीं क्लास का रिज़ल्ट आता है, तब वो नब्बे प्रतिशत अंक के साथ उसमें सफल हो जाते हैं और जब उनकी बारहवीं क्लास का रिज़ल्ट आता है, तब वो नब्बे प्रतिशत अंक के साथ उसमें भी सफल हो जाते हैं। अब वो अपनी माँ से कहते हैं कि माँ, अब मैं मेडिकल में जाना चाहता हूँ। उनकी माँ कहती हैं कि ठीक है बेटा, तुम मेडिकल में चले जाना। अब वो मेडिकल में जाने के लिए, अब वो मेडिकल में जाने के लिए एग्ज़ाम भी दे देते हैं और वो उसमें सफल हो जाते हैं और एक डॉक्टर बन जाते हैं। अब वो डॉक्टर बनने के बाद अपनी देश की सेवा करने के लिए कुछ करना चाहते थे। तब वो अपनी माँ से कहते हैं कि माँ, मैं सिविल सर्विसेज़ में जाना चाहता हूँ। तब उनकी माँ कहती हैं कि बेटा, तुम ठीक है, सिविल सर्विसेज़ में चले जाना। अब वो सिविल सर्विसेज़ में जाने के लिए एग्ज़ाम भी दे देते हैं और वो फॉर्म भी भर देते हैं। अब जब वो यूपीएससी की परीक्षा देते हैं, तब वो उसमें सफल हो जाते हैं और एक आईएपीएस अधिकारी एक आईपीएस अधिकारी बन जाते हैं। तब वो इतना खुश नहीं होते हैं और उनकी माँ भी इतना खुश नहीं होती हैं, क्योंकि उनका सपना था एक आईएएस अधिकारी बनने का, पर वो एक आईएएस अधिकारी नहीं बन पाते हैं और एक आईपीएस अधिकारी बन जाते हैं। तब उनकी माँ उनसे कहती है कि बेटा, तुम अभी हिम्मत मत हारो, एक प्रयास और करके देख लो, एक बार और ट्राई करके देख लो, क्या पता तुम इस बार इसमें सफल हो जाओ। तब वो दोस्तों एक नई उमंग के साथ, एक नई ताकत और जुनून के साथ जब वो यूपीएससी की परीक्षा देते हैं ना, तब वो उसमें सफल होकर ही मानते हैं और एक आईएएस अधिकारी बन जाते हैं देश की सेवा करने के लिए। तब वो अपना सपना साकार कर लेते हैं। तब उनकी माँ बहुत ही खुश होती हैं और साथ ही उनके गांव के सभी लोग खुशी से झूमने लगते हैं और दूर दूर के रिश्तेदारों की फ़ोन की घंटियां बजना शुरू हो जाती हैं बधाइयों के लिए। तब वो बहुत ही खुश होते हैं और तब उनके घर पर Akhbar wale, media wale, reporters, press wale सभी लोग आ जाते हैं intarviu लेने के लिए, क्योंकि अब वो एक आईएएस अधिकारी बन जाते हैं। दोस्तों, ऐसी कहानियाँ दिलचस्प और दिल छूने वाली बन जाती हैं और ये कहानियाँ हमें सोचने पर मजबूर कर देती हैं और परेशान कर देती हैं कि ये सब कैसे हो सकता है। दोस्तों, ये कहानियाँ हमें बहुत शिक्षा भी देते हैं। अगर आप लोगों को इस वीडियो से कोई शिक्षा मिली हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें। अगर हमारे सुझाव देना है तो कमेंट करें। ऐसी ही नई मोटिवेशन कहानी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। ऐसे कल फिर मिलते हैं एक नई मोटिवेशन कहानी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत।